हाई, 7 days bread challenge, first day है french baguette इसे बनाने के लिए एक bowl में लेंगे पानी, चीनी और इस्ट, इसे mix करके रख देंगे, हम cover करके 10 मिनट इसके बाद इसमें डालेंगे मैदा और नमक, इन सब को mix कर लेंगे और एक दो फॉर्म कर लेंगे इसे cover करके रख देंगे 2 घंटे, 2 घंटे के बाद आप थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लीजेगा, किसी भी board में और इसके बाद इसे fold करना है में 4-5 बार और इसके बाद इसको 2 पार्ट में divide कर देंगे यह मैंने भी first time ही बनाया है तो I don't know कि कैसा बनेगा इसे इस तरह से cylinder का shape देंगे, bagage जिस shape का होता है और उसे cover करके रख देंगे आधे घंट After half an hour मैदा dust करके इसमें 3 cut लगा देंगे और 230 degree Celsius में आधे घंटे के लिए bake करेंगे And it's done! यह उपर से crunchy और अंदर से काफी soft बनाया है आगे के challenge के लिए stay tuned, bye!